हाय फ्रेंड्स, आप लोगों के कुछ क्वेश्चन थे full moon को लेकर के कि इस full moon पे क्योंकि ल्यूनर एक्लिप्स है, ग्रहण है, चंद्र ग्रहण, तो इस ग्रहण में क्या हम अपने CRYSTALS को चार्ज कर सकते हैं? CRYSTALS को आप अपने घर के अंदर सॉल्ट में रख के चार्ज कर सकते हैं या फिर स्मोक दिखा के चार्ज कर सकते हैं, सेलेनाइट प्लेट पे रख सकते हैं, ओके, या फिर आप जो सिंगिंग बाउल होता है उसमें रख करके आप मेडिटेट कर सकते हैं, वैसे आप चार्ज कर सकते हैं, लेकिन मून लाइट में नहीं छोड़ना है इस बार, ओके, क्योंकि वैसे भी जब हम कहते हैं चंद्र ग्रहण लगा हुआ है, ग्रहण का टाइम है, वो टाइम पॉजिटिव वाइब्स का है ही नहीं, रात भर नहीं छोड़ना है आपको, ठीक है। तो आप अपने घर के अंदर आप चार्ज कीजिए डेफिनेटली। और शरद पूर्णिमा की जो रात है, ये जो शरद पूर्णिमा का दिन है, ये काफ़ी काफ़ी पावरफुल है। असल में ये कृष्ण जी और राधा जी के रास लीला की रात भी मानी जाती है, ओके। सो मान्यताएं ये कहती है कि इस दिन बल्कि शंकर जी भी रूप धारण करके खुद इस रासलीला में भी आए थे, ओके। तो काफ़ी मैं बोलूँगी कि एक बहुत हाई वाइब का डे भी है ग्रहण के साथ साथ। ग्रहण लग रहा है नो डाउट, ठीक है, बट then क्योंकि ये एक रासलीला का दिन है, शरद पूर्णिमा की मान्यताएं वैसी ही हैं, प्रेम से भरी हुई हैं, तो अपने अपने दिलों में भी आप लोग प्यार भरिए। सिर्फ ऐसा नहीं है सिर्फ कपल्स का ही प्यार, हर एक के लिए, अपने परिवारजनों के लिए, दूसरों के लिए काइंडनेस होनी चाहिए। साथ में एक चीज़ बता देती हूँ, ये टाइम डोनेशंस के लिए बहुत अच्छा होता है। बहुत टाइम से आप लोगों को डोनेशन के लिए नहीं बता पाई, बट ये शरद पूर्णिमा और वैसे भी जब ग्रहण लगता है तो ग्रहण के टाइम पे हमें असल में जब ग्रहण ख़त्म हो जाए अगले दिन, 28 को ग्रहण है सारी रात, मतलब 28 क्या वो 29 में ही काउंट होगा, because 28 को रात के 1 बजे से ग्रहण शुरू होगा, ओके, तो वो 29 की डेट में आ जाएगा, राइट। सो रात में ख़त्म हो रहा है, सो बेसिकली हम ये बोलेंगे अगर जनरल उसमें कॉन्वर्सेशन में कि 29 की मॉर्निंग को, ओके, मॉर्निंग उठिए, नहा धो करके आप कुछ ना कुछ डोनेशन ज़रूर देंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इससे होता क्या है, बेसिकली आपके कार्मिक इफेक्ट ख़त्म होते हैं, आपकी विशेज़ में आपको हेल्प मिलती है, लाइफ में हेल्प मिलती है, ओके। सो प्लीज़ ये डोनेशन का टाइम है, आप चावल निकाल सकते हो, ठीक है, चावल को आप, आप चाहें तो 1 किलो का पैकेट हो या छोटे-छोटे पैकेट्स हो, आप जैसी भी आपकी क्षमता है वो आप जाकर के मंदिर में दान दीजिए, या फिर जहाँ पे नीडी हैं वहाँ पे आप जाकर के दान दीजिए। बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं कि हम अपने घर के मेड्स को दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, इंटेंशन प्योर होनी चाहिए और आप दे सकते हो, ठीक है। लेकिन एक चीज़ और, मेड्स को देने के साथ ऐसा इंटेंशन नहीं होना चाहिए कि ये, ये चीज़ दे करके हम दो एक्स्ट्रा काम करवा लें, तो ये चीज़ को चेक करिएगा आप लोग। आप दे रहे हैं मतलब आप दे रहे हैं खुले दिल से, उसके बदले में आपको कुछ भी नहीं चाहिए। सो अगेन ऐसा काम मत कीजिएगा कि देने के बावजूद ब्लेसिंग छोड़ो, वो अगेन कामा में, कर्मा में ही ऐड हो गया।
ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और साथ में इस डोनेशन के साथ साथ क्योंकि रात को ये रासलीला होती है, ग्रहण अपनी जगह पे है चंद्र ग्रहण, लेकिन शरद पूर्णिमा की रात को ही कृष्ण और राधा का की रासलीला की रात थी, जो पूरी गोपियों के साथ एक पूरा अच्छा सा नृत्य उस तरह का कुछ था। ठीक है, तो क्योंकि अच्छा है तो आप सब अपने अपने रिलेशनशिप के लिए ज़रूर Scripting कीजिए। हो सके तो राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण की Scripting कीजिए। राधा अष्टमी पे मैंने आपको सिर्फ radheradhe की Scripting बोली थी, साथ में अपनी विशेष लिखने के लिए बोली थी और उसके रिजल्ट्स मिरेकुलस आए हैं। आ, बहुत से लोगों ने मैनिफेस्ट किया। अब क्योंकि यहाँ पे राधे कृष्ण दोनों हैं और इनका ना जाप भी ऐसे ही कुछ चलता है, राधे कृष्ण राधे कृष्ण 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 radheradhe. तो ये जो है ये बहुत ही अच्छा सा है, म्यूजिकल है बहुत। अगर मैं बोलूँ कि इसको जब आप जापोगे या जपोगे तो आपके मन में एक अद्भुत सी शांति फील होती है। ओके, नाउ आप Scripting क्या करेंगे, रात में राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण लिखेंगे। रेड कलर का पेन यूज़ कीजिएगा या ब्लू कलर भी इस्तेमाल कर सकते हो, दोनों में से कोई सा भी एक ले लो। और इसकी Scripting कितनी बार करनी है, अगेन 108 बार करनी है पूरे पेज पे। दूसरा पेज लेना पड़ता है उस पर भी ले लो, नहीं तो बैक में करना है, I mean पन्ने के पीछे करना है तो वो भी कर सकते हो। ठीक है, और अपनी Wish लिखनी है, कितनी विशेस लिख सकते हो आप, तो सिर्फ एक ही Wish कंसिडर कीजिए, चाहे वो आपके रिलेशनशिप शिप से रिगार्डिंग हो या फिर आपके हेल्थ का हो, मनी का हो, वेल्थ का हो या कोई और प्रॉब्लम हो। ठीक है, सिर्फ एक Wish वहाँ पे लिखिए सर्कल में और राधे कृष्ण लिखिए और थोड़े देर राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण का जाप कीजिए, मेडिटेट कीजिए उस शब्द के साथ। और आप सेम वो जो रासलीला में I mean जो हुई थी उसमें एक नृत्य था, एक प्रेम था, ठीक है, अलग सी खुशियाँ थी, उन खुशियों को महसूस आपने विजुअलाइज करना है, महसूस करना है। ठीक है, आप चाहें तो अपनी आंखें बंद करके अपनी अपनी विशेस के लिए भी विजुअलाइजेशन क्रिएट कर सकते हो। शरद पूर्णिमा बहुत इफेक्टिव एंड बहुत पॉजिटिव नाइट है। ठीक है, ग्रहण अपनी जगह पे है, स्टिल बता रही हूँ मैं। तो उस रात को आप लोग अपने अपने लिए यूज़ करें, सारे दिन हो सके तो कृष्णा मैजिक बिगिन नाउ आप चैंट कर सकते हो। This is a very powerful switch word, इसको आप स्टार्ट कर सकते हो। कृष्ण जी के और भी मंत्र हैं, आप चाहें तो उस दिन बेशक से सारे दिन आप ओम क्लीम कृष्णाय नमः का जाप कर सकते हैं अपनी अपनी विशेस के लिए। ओके, अगले दिन इस पेपर का क्या करना है, क्वेश्चन ये आएगा। ये पेपर आप पीपल के पेड़ में डिस्पोज कीजिए या फिर मिट्टी में दबा दीजिए, दो ही चीज़ें करनी है, बर्न नहीं करना है। ठीक है, इतने प्यारे प्यारे नाम लिखे हैं इसमें, उसको बर्न करने का तो मतलब ही नहीं बनता। ठीक है, दूसरी बात, क्वेश्चन ये आएगा कि पीरियड्स में कर सकते हैं हम इसको? बिल्कुल कर सकते हैं, आप लिख सकते हो इस नाम को, जाप भी कर सकते हो, इसलिए क्योंकि ये रासलीला का नाम है और एक धुन है, एक एक म्यूजिक है, समझ लो एक सॉन्ग जैसा है ये। ठीक है, जिस तरह से हम कहते हैं ना भजन कीर्तन करो, वो शांति देता है दिल को, वैसे ही ये कीर्तन की ही भांति है। आप इसको पूरे दिन आप जाप कर सकते हो, कृष्णा मैजिक बिगिन नाउ सारे दिन चैंट कर सकते हो। ये आप लोगों को हेल्प करेगा आपकी विशेज़ में।
ठीक है। मैनिफेस्टेशन के लिए आप जब भी कुछ कर रहे हैं तो अपने आप को उस, जब आप बहुत हाई वाइब में होते हैं, जब आपकी you know एक होता है कि हमारा मूड अभी बहुत अच्छा है, उस टाइम पे कभी भी मिस मत किया करो। उस टाइम को आप लोग यूज़ ज़रूर किया करो अपनी पॉजिटिव अफर्मेशन देने के लिए, क्योंकि जिस वक्त आपका मूड बहुत अच्छा है उस टाइम पे आप हाई वाइब में हो, उस टाइम पे आप पॉजिटिविटी में हो, उस टाइम पे दिया गया एक अफर्मेशन भी मैजिक कर सकता है। ओके, सो अपने मूड्स को हमेशा ध्यान रखो, जिस टाइम पे भी हैप्पी लग रहे हो उस टाइम पे पॉजिटिव बोलो अपने लिए, ठीक है। जब परेशान हो या फिर जब सैड लग रहा है उस टाइम पे क्या बोलें हम, उस टाइम पे मेडिटेट कर सकते हो, कुछ अच्छा सुन सकते हो। उस टाइम पे बोलने का भी मन नहीं करता ना जब हम सैड होते हैं, तो कुछ सुनो, कुछ अच्छा सुनो, कुछ अच्छी वाणी सुनो, भगवान के कुछ मंत्र सुनो, कोई चालीसा सुनो, कुछ भी सुनो जिससे आपको हेल्प मिले। शनिवार का दिन है, मैंने पहले भी बोला हुआ है इससे पहले वाली वीडियो में कि आप हनुमान चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं। ओके, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप भी कर सकते हैं। तो ये तो कैरी फॉरवर्ड रहेगा ही, इसको तो करना ही करना है, इसमें कोई if and but नहीं है। बट शरद पूर्णिमा के दिन प्लीज़ अपने अपने रिलेशनशिप्स के लिए ज़रूर मैनिफेस्ट करें, क्योंकि मैक्सिमम लोग जो हैं वो रिलेशनशिप को लेके परेशान हैं, तो उनको मैं यहाँ पे बता रही हूँ। बाकी लोग भी अपनी Scripting करेंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ रिलेशनशिप के लिए ही है, बट अपने अपने विशेज़ के लिए आप भी Scripting करेंगे। रासलीला जैसे राधा कृष्ण मिल करके झूम रहे हैं, नाच रहे हैं, गा रहे हैं गोपियों के साथ, ऐसा ही कुछ आप अपने रिलेशनशिप में विजुअलाइज कीजिए। इतनी बड़ी विजुअलाइजेशन की पिक्चर है आपके सामने शरद पूर्णिमा की, उसको आप ज़रूर अपने जहन में लेके आओ। सेम उसी लीला में आप अपने आप को भी अपने Specific person के साथ देखो, क्योंकि वैसा ही आप भी फिर मैनिफेस्ट कर सकते हो। Okay, so that's all and yes, Krishna ji की कृपा आप सब पे बनी रहे। आप सब जल्दी जल्दी अपनी विशेज़ मैनिफेस्ट करें। That's all. Thank you so much and God bless you.